गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक बार फिर से पढ़ने जा रहे हैं कहानी परीक्षा, जो कि मुंशी प्रेमचंद्र जी द्वारा लिखित है। यह कहानी का दूसरा भाग है। इससे पहले भाग में हमने पढ़ा कि रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह, जो कि अब बहुत बूढ़े हो चले हैं, वे महाराज से विनती करते हैं कि अब उन्हें सेवा से निवृत्त कर दिया जाए। लेकिन महाराज अपने अनुभवशील नीति कुशल दीवान का बहुत आदर करते थे तथा वो उन्हें जाने नहीं देना चाहते थे। तो वो उनसे आग्रह करते हैं रुकने के लिए, लेकिन अंत में हार कर उन्हें जाने की इजाज़त देनी ही पड़ती है। लेकिन उसके लिए वो उन्हें एक शर्त रख देते हैं कि इस दीवान की, इस रियासत के लिए नया दीवान उन्हें ही खोजना पड़ेगा। इसके बाद दूसरे दिन समाचार पत्रों में विज्ञापन निकलवाया जाता है कि दीवान के देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की आवश्यकता है और उनकी खूबी ये होनी चाहिए कि वो स्नातक भले ही ना हो, मगर हष्ट-पुष्ट हों। मंदाग्नि के मरीजों को वहाँ तक आने की कष्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस विज्ञापन को पढ़कर पूरे मुल्क में हलचल मच जाती है, क्योंकि ऐसा ऊँचा पद और किसी प्रकार की कैद नहीं थी। तो इसको हासिल करने के लिए, इस पद को हासिल करने के लिए अलग-अलग जगह से सैकड़ों आदमी अपना भाग्य परखने के लिए देवगढ़ की ओर चल पड़ते हैं। कोई मौलवी होता है, कोई स्नातक होता है और सभी अलग-अलग फैशन के प्रेमी, कोई नए फैशन का प्रेमी तो कोई पुरानी सादगी पर मर मिटा हुआ। तो इस प्रकार से सभी तरह के लोग रियासत देवगढ़ में उपस्थित हो जाते हैं अपने भाग्य को आजमाने के लिए। सरदार सुजान सिंह उन सभी के रहने के लिए एक अच्छा प्रबंध कर देते हैं तथा अपनी पैनी निगाहों से फिर उनकी परख करनी शुरू कर देते हैं और उन्हीं में से एक सुयोग्य दीवान को ढूँढने की तलाश उनकी शुरू हो जाती है। और एक दिन ये जितने सभी महाशय आए होते हैं, इन्होंने हॉकी खेलने का एक दिन फैसला किया और रियासत गढ़ के लिए, रियासत देवगढ़ के लिए यह खेल बिल्कुल ही निराला था, क्योंकि वहाँ पर पढ़े लिखे भले मानसों की खेल को शतरंज और ताश के खेल जैसे गंभीर खेलों को ही अब तक देखा गया था। तो यह खेल वहाँ के लिए बिल्कुल ही अलग था और दौड़ कूद के खेल वहाँ पर बच्चों का खेल समझा जाता था। तो अब तक हमने इतना ही पढ़ा, अब पढ़ते हैं इसके आगे।
खेल बड़े उत्साह से जारी था। धावे के लोग जब गेंद को लेकर तेज़ी से उड़ते तो ऐसा जान पड़ता था कि कोई लहर बढ़ती चली आ रही है। लेकिन दूसरी ओर के खिलाड़ी इस बढ़ती हुई लहर को इस तरह से रोक लेते कि मानो लोहे की दीवार हो, यानी कि खेल अपने पूरे ज़ोर पे थी। संध्या तक यही धूमधाम मची रही। लोग पसीने से तर हो गए। खून की गर्मी आँखों और चेहरों से झलकने लगी। हाफते हाफते बेदम हो गए, लेकिन हार जीत का निर्णय न हो सका। अंधेरा हो गया था। इस मैदान से जरा दूर हटकर एक नाला था, उस पर कोई पुल न था। पथिकों को नाले में से चलकर आना पड़ता था। खेल अभी बंद ही हुआ था और सभी खिलाड़ी दम ही ले रहे थे कि एक किसान अनाज से भरी हुई गाड़ी को लिए हुए उसी नाली में आ गया। लेकिन कुछ तो नाले में कीचड़ था और कुछ उसकी चढ़ाई इतनी ऊँची थी कि गाड़ी ऊपर चढ़ नहीं सकती थी। वह कभी बैलों को ललकारता तो कभी पहियों को हाथ से ढकेलता, लेकिन बोझ बहुत अधिक था और बैल कमज़ोर थे। गाड़ी ऊपर को न चढ़ी और चढ़ती भी तो कुछ दूर चढ़कर फिर से खिसक जाती और नीचे पहुँच जाती। अब किसान बार बार ज़ोर लगाता और बार बार झुंझला करके बैलों को मारता, लेकिन गाड़ी उभरने का नाम न लेती। बेचारा किसान निराश होकर इधर उधर ताकता, मगर वहाँ कोई नज़र न आता। गाड़ी को अकेले छोड़ कहीं जा भी नहीं सकता था। बड़ी विपत्ति में फंसा हुआ था। इसी बीच खिलाड़ी हाथों में डंडे लिए हुए घूमते उधर से निकले। किसान ने उनकी तरफ़ सहमी हुई नज़र से देखा, परंतु किसी से मदद मांगने का साहस न हुआ। खिलाड़ियों ने भी उसको देखा, मगर बंद आँखों से, यानी कि उसको देख करके भी अनदेखा कर दिया, जिनमें सहानुभूति न थी। उनमें स्वार्थ था, मद था, मगर उदारता और भाईचारे का नाम भी न था।
लेकिन उसी समूह में एक ऐसा मनुष्य भी था जिसके हृदय में दया थी और वो साहसी भी था। आज हॉकी खेलते हुए उसके पैरों में चोट लग गई थी। लंगड़ाता हुआ धीरे धीरे चला आ रहा था। अकस्मात उसकी निगाह गाड़ी पर पड़ी। वह ठिठक गया। उसे किसान की सूरत देखते ही वो सारी बातें समझ गया। उसे सब बातें ज्ञात हो गई। उसने डंडे को एक किनारे रख दिया, कोट उतारा और किसान के पास जाकर बोला कि मैं तुम्हारी गाड़ी निकाल दूँ? किसान ने देखा एक गठे हुए बदन का लंबा आदमी सामने खड़ा है। किसान झुककर बोला कि हुजूर, मैं आपसे कैसे कहूँ? युवक ने कहा, मालूम होता है तुम यहाँ बहुत देर से फंसे हुए हो। अच्छा तुम गाड़ी पर जाकर बैलों को साधो और मैं पहियों को धकेलता हूँ। अभी गाड़ी ऊपर चढ़ जाएगी। किसान गाड़ी पर जा बैठा। युवक ने पहिए को ज़ोर लगाकर धकेला। कीचड़ बहुत ज़्यादा था। वह घुटने तक ज़मीन में गड़ गया, लेकिन उसने हिम्मत न हारी। उसने फिर से ज़ोर लगाया और किसान ने उधर बैलों को ललकारा। बैलों को सहारा मिला, हिम्मत बन गई। उसने कंधा झुकाकर एक बार ज़ोर लगाया तो गाड़ी नाले के ऊपर पहुँच गई। किसान युवक के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और बोला, महाराज, आपने आज मुझे उबार लिया, नहीं तो सारी रात यहीं बैठना पड़ता। युवक ने हंसकर कहा, क्या अब मुझे कुछ इनाम दोगो, दोगे? किसान ने गंभीर भाव से कहा, नारायण चाहेंगे तो दीवानी आपको ही मिलेगी। युवक ने किसान की तरफ़ गौर से देखा। उसके मन में एक संदेह हुआ कि कहीं ये सुजान सिंह तो नहीं है। आवाज़ मिलती है, चेहरा मोहरा भी वही लगता है। किसान ने भी उसकी ओर तीव्र दृष्टि से देखा। शायद उसके दिल में संदेह को भाप गया था। वह मुस्कुराया और बोला, गहरे पानी में बैठने से ही मोती मिलता है। महीना पूरा हुआ और चुनाव का दिन आ पहुँचा। सभी उम्मीदवार प्रातःकाल से ही अपनी अपनी किस्मत का फैसला सुनने के लिए उत्सुक थे। दिन काटना पहाड़ सा हो गया। प्रत्येक के चेहरे पर आशा और निराशा के रंग आते जाते थे। मालूम नहीं आज किसके नसीब जागेंगे। न जाने किस पर लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी। इसी प्रकार कई ख्याल सभी उम्मीदवारों के हृदय में बार बार उठ रहे थे।
संध्या के समय राजा साहब का दरबार सजाया गया। शहर के रईस, राज कर्मचारी और दरबारी तथा दीवानी के उम्मीदवारों का समूह सब रंग बिरंगी सज धज बनाए दरबार में आ विराजे। उम्मीदवारों के कलेजे धड़क रहे थे। तभी सरदार सुजान सिंह ने खड़े होकर कहा, दीवानी के उम्मीदवार महाशयों, मैंने आप लोगों को जो कष्ट दिया उसके लिए मुझे क्षमा कीजिए। इस पद के लिए ऐसे पुरुष की आवश्यकता थी जिसके हृदय में दया हो और साथ साथ आत्मबल भी। वह जो विपत्ति की वीरता के साथ सामना करे और इस रियासत को सौभाग्य से हमें ऐसा पुरुष मिल गया। ऐसे गुण वाले संसार में कम हैं और जो हैं वे कीर्ति और मान के शिखर पर बैठे हुए हैं। उन पर तक हमारी पहुँच नहीं है। मैं रियासत को पंडित जानकीनाथ सा दीवान पाने पर बधाई देता हूँ। रियासत के कर्मचारियों और रईसों ने जानकीनाथ की तरफ़ देखा। उम्मीदवार दल की आँखें इधर उधर उठीं, मगर उन आँखों में सत्कार था, इन आँखों में ईर्ष्या। सरदार साहब ने फिर फरमाया, आप लोगों को यह स्वीकार करने में कोई आपत्ति नहीं होगी कि जो पुरुष स्वयं जख्मी होकर भी एक गरीब किसान की भरी हुई गाड़ी को दलदल से निकालकर नाले के ऊपर चढ़ा दे, उसके हृदय में साहस, आत्मबल और उखरता का वास है। ऐसा आदमी गरीबों को कभी न सताएगा, उसका संकल्प दृढ़ है, जो उसके चित्त को स्थिर रखेगा। वह चाहे धोखा खा जाए, परंतु दया और धर्म से कभी न हटेगा। तो इस पाठ से हमें क्या सीख मिलती है? इस पाठ से हमें यह सीख मिलती है कि मानव अपने मानवीय गुणों के सहारे ही उत्तम पद प्राप्त कर सकता है। धन्यवाद।